हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल onlinestudy में। दोस्तों आज हम रेलवे सामान्य विज्ञान का टेस्ट पेपर का तेरहवां एपिसोड का वीडियो लेकर आए हैं। तो दोस्तों वीडियो को आप लोगों को शुरू से अंत तक जरूर देखना है। तो चलिए दोस्तों बिना देरी के हुए सेशन को स्टार्ट करते हैं, बिना देरी के हुए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो आपका क्वेश्चन है कि प्रतिध्वनि का जो कारण है वो क्या कारण है, प्रतिध्वनि जो होता है वो क्या कारण है। तो दोस्तों ध्वनि के परावर्तन का कारण जो है प्रतिध्वनि का कारण है। ध्वनि का जो परावर्तन है वो आपका प्रतिध्वनि का क्या है, कारण है। आपका ऑप्शन ए जो है राइट है। झूला झूलते समय कोई व्यक्ति अगर झूला पर खड़ा हो जाए तो उसका जो आवर्तकाल होता है क्या होता है, घट जाता है। झूला झूलते समय अगर कोई व्यक्ति झूला पर खड़ा हो जाए तो उसका आवर्तकाल जो है वो दोस्तों आपका क्या हो जाएगा, घट जाएगा। झूला झूलते समय कोई व्यक्ति अगर झूला पर खड़ा हो जाता है तो उसका आवर्तकाल जो है घट जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। यदि झूले पर एक व्यक्ति के स्थान पर दो व्यक्ति बैठ जाता है तो उनका आवर्त आवर्तकाल जो है वो परिवर्तित रहता है, लेकिन वही व्यक्ति अगर झूला झूलते समय खड़ा हो जाए तो उसका आवर्तकाल घट जाता है। लेकिन एक स्थान पे एक व्यक्ति के स्थान पर अगर दो व्यक्ति बैठ जाए तो उनका आवर्तकाल जो है वो परिवर्तित रहता है। आपको ध्यान देना है इस सब क्वेश्चन में। सेकेंडरी पेंडुलम का जो आवर्तकाल होता है वो आपका दो सेकेंड का होता है। सेकेंडरी सेकेंडरी पेंडुलम का जो आवर्तकाल होता है दोस्तों वो आपका दो सेकेंड का होता है। कोशिका नली में कोशिका नली में जल का जो ऊपरी सतह होता है वो दोस्तों आपका उत्तल का होता है। कोशिका नली में जो जल का ऊपरी सतह होता है वह उत्तल का होता है। आपका ऑप्शन सेकेंड ऑप्शन जो है राइट है। द्रव का घनत्व अधिक होने पर पृष्ठ तनाव क्या होता है, तो द्रव का घनत्व अधिक होने पर पृष्ठ तनाव जो है बढ़ता है। द्रव का घनत्व अधिक होने पर पृष्ठ तनाव क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। पारे को जब एक बर्तन में रखा जाता है तो जो आपका मेनिकस होता है वो क्या होता है, तो जब पारे को एक बर्तन में रखा जाता है तो उसका मेनिकस जो है उत्तल का जो है होता है, उत्तल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ऊंचाई जैसे जैसे बढ़ता है, ऊंचाई बढ़ने से आपका जो वायुमंडल है दबाव जो है कम होता है। इसीलिए जो दोस्तों आपका जो जब आप पहाड़ों पे चढ़ते हैं तो आपका पहाड़ पे चढ़ते समय जो है आपका दम फूलने लगता है, क्योंकि वहाँ पे जो वायुमंडलीय दबाव क्या हो जाता है, कम हो जाता है। एक बार जो है किसके बराबर होता है, तो एक बार जो है दस पर पावर पाँच पास्कल के जो है बराबर होता है। किसी वस्तु का भार जो अधिकतम होता है वो दोस्तों आपका जो है निर्वात में किसी भी वस्तु का भार जो है अधिक होता है। निर्वात में किसी वस्तु का भार क्या होता है, अधिकतम होता है। आपका ऑप्शन सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा का जो द्रव्यमान है वो आपका एक बटे इक्यासी गुना लगभग है। सॉरी दोस्तों, पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा का द्रव्यमान यानी कि पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा का द्रव्यमान जो है एक बटे इक्यासी है। आपका ऑप्शन बी जो है राइट है।
भू अस्थायी उपग्रह पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है कितने घंटों में? बी भू अस्थायी उपग्रह जो है पृथ्वी के चारों ओर चक्कर जो है 24 घंटा में लगाता है। आपका ऑप्शन 24 घंटा एक दिन जो है आपका राइट है कि भू अस्थायी उपग्रह जो है जो पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है वो आपका 24 घंटा में लगाता है। पृथ्वी पर वायुमंडलीय दाब का क्या कारण है? पृथ्वी पर वायुमंडलीय दाब का कारण गुरुत्वाकर्षण है। पृथ्वी पर वायुमंडलीय दाब का कारण जो है वो दोस्तों आपका गुरुत्वाकर्षण है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। पृथ्वी का जो पलायन वेग होता है वो 11.2 किलोमीटर पर सेकंड, यानी कि कोई भी वस्तु को अगर 11.2 किलोमीटर एक सेकंड में अगर 11.2 किलोमीटर की दूरी तय करे तो वो दोस्तों पृथ्वी से जो है पलायन कर जाएगा, उड़ जाएगा। आपका ऑप्शन बी जो है राइट है, आपको आंकड़ा जो है याद रखना है। जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है तो उसका भार क्या होता है? जब कोई वस्तु जो है ऊपर से गिराई जाती है तो उसका भार क्या होता है? परिवर्तनशील होता है। जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है तो उसका जो भार होता है परिवर्तनशील होता है। ग्रहों के गति के नियम को किसने जो है प्रतिपादित किया था? तो ग्रहों के गति को नियम को जो है केपलर के द्वारा प्रतिपादित किया था। ग्रहों के गति के नियम को केपलर के द्वारा जो है प्रतिपादित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। एक जेट ईंधन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? एक जेट इंजन जो है ये दोस्तों रेखीय संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर जो है कार्य करता है। एक जेट इंजन जो है रेखीय संवेग का संरक्षण के सिद्धांत पर जो है कार्य करता है। एक गेंद को एक गेंद को क्षैतिज से कितने कोण पर फेंकने पर अधिकतम क्षैतिज जो दूरी तय करेगी? तो दोस्तों आपका 45 डिग्री जो है 45 डिग्री के कोण पर फेंकने पर जो है ये अधिकतम क्षैतिज दूरी जो है तय करेगी। वायुमंडल में बादलों का वायुमंडल में बादलों को तैरने का कारण जो है ये दोस्तों आपका घनत्व के कारण होता है। वायुमंडल में बादलों को तैरने का कारण जो है वो आपका घनत्व के कारण ऐसा होता है। गैस के अणुओं की गैस के अणुओं की गतिज ऊर्जा किस ताप पर जो है शून्य होती है? गैस के अणुओं की गतिज ऊर्जा जो है माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस पर क्या होता है? शून्य होता है। गैस के अणुओं की गतिज ऊर्जा किस ताप पर शून्य होती है? तो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस पर क्या होता है? शून्य होता है। पारे का तापमापी किस ताप तक जो है प्रयुक्त हो सकता है? पारे का जो तापमापी है किस ताप तक प्रयुक्त हो सकता है? तो 360 डिग्री सेल्सियस तक जो है पारे का तापमापी जो है प्रयुक्त हो सकता है। प्रिज्म द्वारा किस रंग का विचलन जो है सबसे अधिक होता है? तो प्रिज्म द्वारा बैंगनी रंग का जो है विचलन जो है सबसे अधिक होता है और इसका अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है। तरंगदैर्ध्य बैंगनी रंग का सबसे जो है कम होता है। किस, किसी गैस में उत्पन्न ध्वनि तरंग सदैव क्या होती है? किसी गैस में उत्पन्न ध्वनि तरंग सदैव जो है अनुदैर्ध्य होती है। किसी गैस में उत्पन्न ध्वनि तरंग सदैव जो है वो आपका अनुदैर्ध्य होती है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किसी स्थान पर पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के क्षैतिज व ऊर्ध्वाधर घटक बराबर है तो उस स्थान पर नति कोण जो है वो दोस्तों आपका 45 डिग्री होगा। किसी स्थान पर अगर पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के क्षैतिज व ऊर्ध्वाधर घटक बराबर है तो उस स्थान पर जो नति कोण का मान होगा वो दोस्तों आपका 45 डिग्री होगा। आपका ऑप्शन सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। द्रव तरंगों की तरंगदैर्ध्य निर्भर किस पर नहीं करती है? तो दोस्तों द्रव तरंगों की तरंगदैर्घ्य जो है आवेश पर निर्भर नहीं करता है। द्रव तरंगों की तरंगदैर्घ्य जो है आवेश पर निर्भर नहीं करता है। कौन सा कण सबसे अधिक अस्थायी है? कौन सा कण सबसे अधिक अस्थायी है? तो दोस्तों आपका न्यूट्रॉन जो है ये सबसे अधिक अस्थायी है। कौन सा कण जो है सबसे अधिक अस्थायी है? न्यूट्रॉन जो है आपका सबसे अधिक अस्थायी है। आपका ऑप्शन बी जो है राइट है। एंगस्ट्रॉम क्या मापता है? तो आपका एंगस्ट्रॉम जो होता है प्रकाश तरंग दैर्ध्य को मापता है। एक एंगस्ट्रॉम बराबर जो है दस पर पावर माइनस दस मीटर होता है। एंगस्ट्रॉम क्या मापता है? तो प्रकाश तरंग दैर्ध्य को मापता है। श्यनता गुणांक की जो एस आई मात्रक होता है वो आपका पॉइज होता है। श्यनता गुणांक की जो मा-, मात्रा होती है, सॉरी दोस्तों, श्यनता गुणांक की जो एस आई इकाई है वो आपका पॉइज होती है। एक फैदम जो है कितने फीट या कितने मीटर के बराबर होता है? तो एक फैदम जो है छः फीट के बराबर है। एक फैदम जो है छः फीट के बराबर होता है। टाइपराइटर के जो आविष्कारक है उसका आपको नाम बताना है। टाइपराइटर के आविष्कारक जो है वो आपका सोल्स है। टाइपराइटर के आविष्कारक कौन सा है? सोल्स आपका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जेट ईंधन किस सिद्धांत पर जो है कार्य करता है? जेट इंजन जो है किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो जेट इंजन जो है रैखिक संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर जो है कार्य करता है। जेट इंजन जो है किस सिद्धांत पर कार्य करता है? रैखिक संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर जो है कार्य करता है। मानक दाब जो है वो दोस्तों आपका क्या है? तो मानक दाब जो है ये पारे का सत्तर मिलीमीटर दाब है। पारे का सत्तर मिलीमीटर दाब जो है मानक दाब जो है कहलाता है। पारे का सत्तर मिलीमीटर दाब जो है मानक दाब कहलाता है। मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप जो है की जाती है? तो मैनोमीटर के द्वारा गैसों के दाब की माप की जाती है। मैनोमीटर के द्वारा गैसों के दाब की माप जो है की जाती है। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। वस्तु की मात्रा बदलने पर क्या अपरिवर्तित रहती है? वस्तु की मात्रा बदलने पर, वस्तु की मात्रा बदलने पर आपका जो घनत्व है वो दोस्तों आपका अपरिवर्तित रहता है। वस्तु की मात्रा बदलने पर आपका घनत्व जो है वो आपका अपरिवर्तित रहता है। आपका ऑप्शन डी ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट है। केल्विन माप में, केल्विन माप में मानव शरीर का जो सामान्य ताप होता है वो कितना होता है? तो केल्विन माप में मानव शरीर का जो सामान्य ताप होता है 310 केल्विन होता है। केल्विन मान में मानव शरीर का जो सामान्य टेम्परेचर होता है वो आपका 310 केल्विन होता है। आपका ऑप्शन डी ऑप्शन आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि पारा जो जमता है वो आपका कितना डिग्री सेल्सियस पर पारा आपका जमता है? तो दोस्तों पारा जो है माइनस उनचालीस डिग्री सेल्सियस पर आपका जमता है। पारा जो है माइनस उनचालीस डिग्री सेल्सियस पर जमता है। आपका ऑप्शन बी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। उच्च तापक्रम को, उच्च टेम्परेचर को मापने का यंत्र जो है वो आपका पायरोमीटर कहलाता है। उच्च तापक्रम को मापने का यंत्र जो है पायरोमीटर कहलाता है। उच्च तापक्रम को मापने का यंत्र जो है पायरोमीटर कहलाता है। तो दोस्तों टेस्ट पेपर, टेस्ट पेपर का तेरह एपिसोड का वीडियो जो है रेलवे सामान्य विज्ञान का तेरहवें एपिसोड का वीडियो समाप्त होता है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लोग लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। दोस्तों अगर चैनल पर, चैनल पर पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को भी दोस्तों आप लोगों को सब्सक्राइब करना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद दोस्तों।